हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं राज गौतम आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे बिल्कुल ही नए वीडियो में। तो दोस्तों आज हम एक नया चैप्टर और एक नया टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं जो कि है square and square root. तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप अच्छी तरह से जानते हैं कि वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स में जरूर शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी हेल्प मिल सके। तो चलिए आज के हमारा वीडियो शुरू करते हैं। तो आइए अब हम समझ लेते हैं कि Square क्या होता है। तो आपके मन में ये सवाल जरूर आया होगा कि ये Square क्या है। तो आइए मैं आपको बताता हूँ। Square, if a number is multiplied by itself so the product is obtained is called square. अब आप पूछेंगे इसका क्या मतलब हुआ, तो मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। जैसे 16 इंटू 16, इसे हम 16 का Square भी लिख सकते हैं। जी हाँ, आपने ये Exponent and power मैंने इस पे वीडियो बना के रखा हुआ है और अगर आपने मेरा वीडियो नहीं देखा तो उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जरूर दे दूंगा और आप उसे देख लीजिएगा। तो 16 का पावर 2 ये हम इसे लिख सकते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ, 16 को उसी नंबर से मल्टीप्लाई करना है। तो 16 into sixteen is equal to two fifty six. तो हमने Square समझ लिया है, तो आइए हम अब समझ लेते हैं कि square root क्या होता है। तो देखिए मैं आपको सिंपली बता देता हूँ कि square root क्या होता है। तो square root वह नंबर होता है जिससे अगर हम किसी भी नंबर को उससे मल्टीप्लाई करते हैं और जो नंबर आता है वही square root होता है। जी हाँ, तो अब आप पूछेंगे कि इसका क्या एग्जाम्पल होगा, तो इसका एग्जाम्पल 25। तो 25 को हम क्या लिख सकते हैं, 5 इंटू फाइव लिख सकते हैं। तो इसमें से 5 जो है वो square root हो गया। जी हाँ, 5 square root हो गया। अब मान लीजिए एक और एग्जाम्पल 16, तो 16 को हम क्या लिख सकते हैं, 4 into four equal to sixteen. तो इसमें से square root क्या होगा, 4। दो मैचिंग नंबर्स के पेयर होंगे, उसमें से आपको एक नंबर ले लेना है, बस यही है आपका square root. तो अब हमने सब इंफॉर्मेशन ले लिया है चैप्टर का, तो अब हम क्वेश्चन सॉल्व करने चलते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन क्या है, using prime factorization method find the number is perfect square और नॉट। तो ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट भी है और ये क्वेश्चन square roots में हमेशा दिया रहता है कि प्राइम फैक्टराइजेशन के द्वारा फाइंड करना है नंबर की परफेक्ट Square है कि नहीं। तो आपको कोई भी नंबर दिया जा सकता है। तो यहाँ पे हमारा पहला एक नंबर हम ले लेते हैं 1296, ये हमारा पहला नंबर है। तो अब प्राइम फैक्टराइजेशन करने हम चालू करते हैं। तो 1296 का प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे, तो यहाँ पे 1296 लिख देंगे।
तो अब हम इसे सबसे क्लोजेस्ट किससे डिवाइड कर सकते हैं, तो टू से, टू से कर सकते हैं फैक्टराइज, तो यहाँ पे टू लिख देंगे। तो अब इसे हम जब फैक्टराइज करेंगे यानी डिवाइड करेंगे तो यहाँ सिक्स फोर्टी एट आ जाएगा। क्लियर, आप कर सकते हैं रफ में। तो अब इससे भी हम सबसे क्लोजेस्ट टू से करेंगे, तो इसे जब हम डिवाइड करते हैं तो यहाँ पे थ्री ट्वेंटी फोर आ जाएगा, करेक्ट। तो अब हम इसे टू से करेंगे, सबसे क्लोजेस्ट है, तो इसे जब हम टू से करते हैं तो वन सिक्सटी टू आ जाएगा। और अब हम इसे दो से डिवाइड करने वाले हैं, फैक्टराइज करने वाले हैं, टू से करेंगे एट्टी वन। अब ये टू से तो नहीं जाएगा एट्टी वन, तो सबसे क्लोजेस्ट थ्री है, तो हम इसे थ्री से डिवाइड करेंगे। तो थ्री से करेंगे तो यहाँ ट्वेंटी सेवन आ गया। अगेन थ्री से करेंगे तो यहाँ पे नाइन आ गया। फिर से हम इसे थ्री से करेंगे तो यहाँ पे थ्री आ गया। और अब हम इसे एक बार और थ्री से डिवाइड कर देंगे तो यहाँ वन आ गया। तो ये वन एटलीस्ट बस, अब इसे हमें फैक्टराइज नहीं करना है। अब हम यहाँ पे नीचे लिखेंगे twelve ninety six is equal to two into two into two into two into three into three into three और इंटू थ्री, जो सारे फैक्टराइज डिवाइड किए हुए नंबर हैं वो यहाँ लिख देंगे। और अब Square मतलब जोड़ी, तो अब हम इसका पेयर बनाएंगे। तो टू टू एक पेयर हो गया और ये टू टू एक पेयर हो गया, दो पेयर बन गए हमारे। और ये थ्री थ्री एक पेयर बन गया और ये भी थ्री थ्री एक पेयर बन गया। तो अब आप देखिए, जब सबका पेयर्स बन गया और कोई नंबर लेफ्ट नहीं रहा तो ये परफेक्ट Square नंबर है। अगर एक भी नंबर लेफ्ट हो जाता, वन के अलावे अगर एक भी नंबर लेफ्ट रह जाता तो वो परफेक्ट Square नंबर नहीं कहलाता। तो यही था हमारा पहला important क्वेश्चन। तो अब हम बढ़ते हैं हमारे सेकंड क्वेश्चन की तरफ, और ये क्वेश्चन आपके लिए मतलब कि बहुत ही फायदेमंद होने वाला है, क्योंकि मैं आपको इसमें एक मैजिकल ट्रिक बताऊंगा जिससे आपको इस चैप्टर में बहुत ही आसानी होने वाली है। तो आइए हम देखते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर टू क्या है। तो how to find the huge numbers are perfect square और नॉट। पहले तो हम प्राइम फैक्टराइजेशन से पता किए कि परफेक्ट Square नंबर्स के। तो अब मान लीजिए आपको बहुत बड़ा नंबर दे दिया जाता है, तो आप उसको अगर फैक्टराइज करने लगेंगे तो आपको घंटों निकल जाएंगे और आपका पेपर भी छूट सकता है। तो मैं आपको एक ट्रिक बताने वाला हूं जिससे आप बड़े से बड़े नंबर का भी पता लगा सकते हैं कि वो परफेक्ट Square है या नहीं। तो देखिए, ये ट्रिक ये है कि जिस नंबर के लास्ट में, लास्ट के डिजिट प्लेस में टू, थ्री, सेवन या एट हो, ये चार नंबर हो और अगर उन तीन की, उन तीनों के पीछे, नंबर्स के पीछे तीन कंसेक्यूटिव जीरो यानी तीन लगातार जीरो हो तो वो नंबर कभी भी परफेक्ट Square नहीं हो सकते हैं। जी हाँ, आप इसे नोट कर सकते हैं, जिस नंबर के पीछे टू, थ्री, सेवन, एट या तीन कंसेक्यूटिव जीरो हो वो कभी भी परफेक्ट Square नहीं होंगे। तो मैं आपको एक इसका एक एग्जाम्पल देता हूँ। तो जैसे कि हमारा पहला एग्जाम्पल है three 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 two two two. अब आप इसे फैक्टराइज तो नहीं करने बैठेंगे, तो देखिए इसके लास्ट डिजिट प्लेस पे ये टू है ना, तो ये परफेक्ट Square नहीं होगा। आप इसे फैक्टराइज करके देख सकते हैं। और हमारा ये अगला एग्जाम्पल है फाइव सेवन ट्रिपल जीरो। तो ये जो ट्रिपल जीरो आप देख रहे हैं ये परफेक्ट Square नहीं होगा क्योंकि इसके पीछे ट्रिपल जीरो है। हमारा थर्ड एग्जाम्पल नाइन जीरो टू फाइव, तो ये परफेक्ट Square है क्योंकि इसके पीछे जो मैंने आपको बताया वो डिजिट्स नहीं है। तो हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री है, तो क्वेश्चन नंबर थ्री में है find by prime factorization the square root of the number. तो अब हम प्राइम फैक्टराइजेशन से ये तो पता लगा लिए कि नंबर परफेक्ट Square है या नहीं। अब हमें ये पता लगाना है प्राइम फैक्टराइजेशन से नंबर का square root. तो जैसे कि मैं आपको एक नंबर देता हूँ टू नाइन वन सिक्स, ये नंबर है। तो अब हम इसे प्राइम फैक्टराइज करेंगे, तो आइए हम इसे करते हैं। तो टू नाइन वन सिक्स यहाँ लिख देंगे और अब इसे सबसे क्लोजेस्ट टू से है तो टू से इसको फैक्टराइज करते हैं, तो नीचे आ गया वन फोर फाइव एट, टू से करेंगे तो अब आ गया सेवन टू नाइन, सबसे क्लोजेस्ट डिजिट से करेंगे तो अब सेवन टू नाइन आपको थ्री से जाएगा, तो यहाँ पे टू फोर थ्री आ गया, ये भी सबसे क्लोजेस्ट थ्री से जाएगा तो थ्री से करेंगे, यहाँ एटी वन आ गया, इसे भी हम थ्री से डिवाइड करेंगे, ट्वेंटी सेवन आ गया और इस ट्वेंटी सेवन को भी हम थ्री से डिवाइड कर देते हैं तो यहाँ नाइन आ गया, इस नाइन को भी हम थ्री से करेंगे तो यहाँ थ्री आ गया और इस थ्री को हम थ्री से डिवाइड कर देते हैं तो यहाँ वन आ गया। क्लियर? तो अब हम इसे लिखेंगे, तो अब हम इसे लिख सकते हैं two nine one six is equal to two into two, three into three, three into three और थ्री इंटू थ्री। तो अब हम इसका पेयर बना लेंगे, तो ये टू टू एक पेयर हो गया, तो यहाँ नीचे एक टू लिखेंगे। दो टू के बदले जब पेयर बन जाता है तो वो एक हो जाता है। यहाँ थ्री और थ्री का पेयर बन रहा है तो यहाँ नीचे एक थ्री लिखेंगे। फिर यहाँ थ्री और थ्री का पेयर बन रहा है तो नीचे एक थ्री, और यहाँ लास्ट में भी थ्री और थ्री का पेयर बन रहा है तो यहाँ एक थ्री। तो इज इक्वल टू, अब इसे इंटू कर देंगे तो three into three is equal to nine, nine into three twenty seven, और twenty seven into two is equal to fifty four is your answer. That simple. अगर आपको कोई और नंबर दिया रहा है तो आप ऐसे ही फाइंड कर दीजिएगा। अब हम बढ़ते हैं हमारे लास्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, इसी का है how to find the square root of fraction. अब नंबर्स तो हो गया, फ्रैक्शन का आप square root कैसे फाइंड कर सकते हैं? बहुत ही ट्रिकी क्वेश्चन है, लेकिन मेरे होते हुए कोई भी क्वेश्चन आपके लिए ट्रिकी नहीं होगा। तो यहाँ पे एक एग्जाम्पल है 25/49, ये एग्जाम्पल है। तो हम इसे लिख सकते हैं 5 into five equal to twenty five by seven into seven, ऐसे लिख सकते हैं, क्योंकि हम इसे फैक्टराइज करेंगे तो यही आएगा। तो अब देखिए 5 इंटू फाइव है तो इसका एक पेयर बनाएंगे तो यहाँ 5 लिख देंगे, और यहाँ सेवन इंटू सेवन है, इसका भी पेयर बनाएंगे तो फाइव बाई सेवन, बस दैट्स इट. ये आपका हो गया square root, five by seven is your square root. तो यही था हमारा introduction video square and square root का। आई होप आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा। अगर आपके कोई भी डाउट है तो नीचे कमेंट सेक्शन में अपने डाउट्स लिख दीजिएगा। मिलते हैं एक वीडियो में बहुत ही जल्द, तब तक के लिए स्टे सेफ, अपना ख्याल रखिए, गुड बाय।